शाहनवाज हुसैन हमारे साथ हैं, वो बीजेपी का पक्ष रखेंगे। हमारे साथ Asaduddin ओवैसी की पार्टी से वारिस पठान आज की बहस में शामिल होंगे। हमारे साथ संगीत रागी हैं, वो आरएसएस से जुड़े हुए हैं। साथ ही आपको यह बता दें कि कांग्रेस पार्टी ने इस बहस में अपना प्रवक्ता भेजने से मना कर दिया। उनका कहना यह था कि हम Asaduddin ओवैसी के लगाए आरोपों पर बहस में नहीं बैठना चाहते। सीधे सीधे तौर पर उन्होंने बहस में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया। समाजवादी पार्टी से भी हमारे साथ खास मेहमान होंगे, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले वारिस पठान, मेरा सवाल आपसे, अचानक ये 25 लाख की बात कहां से आ गई भाई? और अचानक ये राम मंदिर से कपिल सिब्बल पुल आउट हुए, ये ओवैसी जी को क्यों याद आ गया? क्योंकि ये मामला तो बहुत पुराना हो चुका।
रोहित जी, क्या हकीकत है मैं आपको बताना चाहता हूं आपके माध्यम से। एक रामराव पवार करके मधुल कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, उन्होंने हमारे पार्टी के जाबिर अहमद साहब है भैंसा के मजलिस के सीनियर मेंबर हैं, उनको फोन किया और उस वक्त जब उन्होंने फोन लगाया तो रामराव के बाजू में बैठे थे वहीं के कैंडिडेट, जहां पर हमारी सभा होने वाली थी निर्मल में, उन्होंने उनको फोन पे कहा कि वहां पे सभा मत होने दो, हम आपकी पार्टी को 25 लाख रुपया दे देंगे। तो अब देखिए, साफ सुथरी बात है, वीडियो है, वा-, पूरा वायरल है वो टॉक जो था कन्वर्सेशन। कांग्रेस का जो गंदी राजनीति का चेहरा है पूरे देश के सामने आ गया। इससे नीच और गटर पॉलिटिक्स कांग्रेस क्या कर सकती है, आप मुझे बताइए। ये लोगों ने हमेशा से ये चाहा है कि या तो हम पैसों के बल पे जीतेंगे या हम ईमान आपका खरीदने की कोशिश करेंगे, लेकिन एमआईएम एक ऐसी जमात है साहब जो अपनी गर्दन कटा देगी लेकिन अपने ईमान का सौदा नहीं करेगी। कांग्रेस की गंदी राजनीतियों का ये नतीजा है कि आज देश के अंदर मुसलमानों की ये हालत है। ना इन्होंने कभी उनको पॉलिटिकली एम्पावरमेंट किया, ना कभी सोशली एम्पावरमेंट उनको करने दिया, कुछ नहीं, बस election के पहले आए, हमको वोट दो, हम आपका वोट लेंगे, सत्ता में राज हम करेंगे, मगर तुम्हारे लिए कुछ नहीं करेंगे। ये इनका एरोगेंस है, घमंड है कि हम बल से, छल से, हल से किसी भी तरह से जीतेंगे। इनको पता है कि केसीआर सीएम बनने वाले हैं, वहां पे हमारी पार्टी के आठों आठ एमएलए भारी बहुमत से जीतने वाले हैं। तेलंगाना में ये अच्छी तरह जानते हैं। इसी तरह, इसीलिए इस तरह की ओछी राजनीति करने के लिए कांग्रेस आ गई। कांग्रेस का ये गंदा चेहरा आज देश के सामने बेनकाब हो गया खुली तरह।
नहीं, लेकिन वारिस पठान,
और सही बात है, कपिल सिब्बल एडवोकेट थे ना सुन्नी वक्फ बोर्ड की तरफ से, किसने कहा उनको नहीं जाने के लिए?
वारिस पठान, दो अलग अलग चीजें, दो दो अलग अलग चीजें, दो अलग अलग चीजें, एक 25 लाख की बात और एक कपिल सिब्बल वाली बात।
राहुल गांधी ने कहा नहीं जाने के लिए। जी
अब आपने पहले 25 लाख वाली बात कही है तो मैं उसी पे सवाल आपसे पूछ रहा हूं। ये अचानक आपको क्यों याद आ गया कि कांग्रेस पार्टी इतनी गंदी राजनीति करती है? अचानक चुनाव आए तो आपको यह महसूस क्यों होने लगा कि कांग्रेस इतनी खराब पार्टी है? इससे पहले तो आपने कांग्रेस के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया खड़े कभी भी।
नहीं रोहित जी, नहीं नहीं रोहित जी, रोहित जी शायद आपने हमारा पिछले पांच साल, पांच छह साल का ये नहीं देखा कि हमने हमेशा से ये कहा है कि कांग्रेस और बीजेपी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। यहां तक कि महाराष्ट्र में इनकी सत्ता थी पंद्रह साल तक सरकार के अंदर। आज जो हॉट टॉपिक चल रहा है मैं बताता हूं, पंद्रह बरस इनको रिजर्वेशन याद नहीं आया। तीन तीन कमेटियों के रिपोर्ट इनके सामने पेश कर दिए गए, महमूदुर रहमान सच्चर कमेटी, रंगनाथ मिश्रा कमेटी, के मुसलमान सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड है, उसको रिजर्वेशन देना चाहिए। इन्होंने नहीं दिया। 2014 के चुनाव के पहले जाते वक्त इन्होंने एक पंद्रह टका रिजर्वेशन जॉब में और पांच टका एजुकेशन में दे दिया, उसका भी कोई पक्का कानून नहीं बनाया। तो आज हाईकोर्ट ने उठा के वो भी कर दिया कि ठीक है, बीजेपी ने ऑर्डिनेंस को फेल होने दे दिया, बीजेपी ने रिजर्वेशन आगे नहीं दिया। मुंबई उच्च न्यायालय ने कहा कि आप पांच फीसद रिजर्वेशन एजुकेशन में दे सकते हो। सुनिए बात मेरी, फिर भी ये कांग्रेस अब जाग रही है। election का टाइम आया, मुसलमानों के पास अरे रिजर्वेशन दो। अरे किसने तुमको रोका था?
वारिस पठान, वारिस पठान, वारिस पठान, एक तो मे, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए।
मुसलमानों को रिजर्वेशन क्यों नहीं दिया था तुमने? क्या क्या तुमने सत्तर बरस राज करके मुसलमानों के लिए क्या क्या बताइए मुझे, कितने लोगों को इन्होंने टिकट दिया?
अच्छा, मेरी बात तो सुन लीजिए, मेरी बात तो सुन लीजिए।
जी, ये जनेधारू पार्टी है, जनेधारू एंटी मुस्लिम पार्टी है ये।
एक तो आप इतना गुस्सा ना करें, आराम से, आराम से, आराम से, आराम से, आराम से। अब दो बातें हैं। आप कांग्रेस के लिए कहते हैं कांग्रेस बीजेपी एक सिक्के के दो पहलू हैं, यही भाषा कांग्रेस ने आपके लिए बोली कि आप और बीजेपी एक सिक्के के दो पहलू हैं।
रोहित,
कांग्रेस कहती है आपकी बातों से बीजेपी को फायदा होगा।
बिल्कुल यही तो कांग्रेस का दो मुखिया चेहरा, हिपोक्रेसी है कि या तो हमको पैसों से खरीदो, अगर पैसों से नहीं बिके उनके अगेंस्ट बोले तो सेक्युलर नहीं रहे, और फिर एलिगेशन लगाओ। अरे आपने देखा कर्नाटका में क्या हुआ, कौन किसकी बीटी में, सबने देखा। लास्ट दिन तक राहुल गांधी कुमारा स्वामी को बोलते रहे ये बीजेपी के एजेंट है, एजेंट है, और उसके बाद क्या हुआ, सीधे आके सत्ता में साथ साथ में आके बैठ गए। किया कि नहीं, पूरे देश ने देखा ना। तो कौन बी टीम है, कौन ए टीम है, ये सबने देखा। और अब तो ओछी राजनीति, गटर पॉलिटिक्स पे आ गए कि किसी भी तरह हम खरीदेंगे, पैसे की बुनियाद पे खरीदेंगे, नहीं तो एलिगेशन लगाएंगे।
ठीक, ओके, ओके, ओके,
अरे एलिगेशन पूरी दुनिया ने देख लिया, हमने आवाम के सामने पेश कर दिया।
ठीक,
देखिए कांग्रेस का असली चेहरा क्या है।
ठीक है। तस्लीम रहमानी साहब, आप हाथ उठा रहे थे, आप कुछ कहना चाहते हैं शायद, आप बोल लीजिए, फिर मैं शाहनवाज हुसैन का कमेंट लेता हूं। इनकी बातों से आपको क्या लग रहा है, ये कांग्रेस की बी टीम है या ये बीजेपी की बी टीम है?
जी। देखिए, मैं ये कहना चाहता था कि कांग-, एक लंबे अरसे तक, अ, असदुद्दीन साहब की पार्टी इनके वालिद के ज़माने से, सलाउद्दीन ओवैसी साहब के ज़माने से कांग्रेस की एलाई रही है और ये इलेक्टोरल फैक्ट है कि, अ, वो कांग्रेस की मदद से ही हैदराबाद की सीट जीती गई थी, उसके बाद वो कंटिन्यू की गई। और अब इन दिनों आके मुस्लिम कम्युनिटी में एक बड़ा इल्ज़ाम है असदुद्दीन ओवैसी साहब के ऊपर कि वो बीजेपी की बी टीम है। ये इल्ज़ाम है, मैं ये नहीं कह रहा कि वो सही है या गलत है।
लेकिन उस इल्ज़ाम को दूर करने के लिए अब ये उसी कांग्रेस पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं जिस कांग्रेस के एलाई एक लंबे अरसे तक रहे हैं। ये एक बात है। दूसरी बात ये समझने की है कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, मैं मैं इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का स्टूडेंट हूँ और मैं ये जानता हूँ कि वोट न्यूट्रलाइजेशन एक टर्म है जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज इस्तेमाल करती हैं और उसके लिए तमाम नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज बहुत सारी दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ कोई ना कोई अलाइनमेंट करती हैं जो अंडरलाइन जो, जो होता है हिडन अलायंस होता है। और उसको मैं बहुत अच्छे से मैं इतना कह सकता हूँ कि दिल्ली में जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज है उनके ऑफिस में जाके आप उन पार्टीज के टिकट ले सकते हैं जो दिल्ली में मैटर नहीं करती या जिस स्टेट में मैटर नहीं करती किसी और स्टेट में करती हैं। मैं किसी पार्टी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन मैं ये जानता हूं कि वो पार्टीज दूसरी पार्टियों के टिकट नेशनल पार्टीज देती हैं और उनको पैसे देती हैं और उनको वार्ड बताती हैं कि इस वार्ड में आप कैंपेन कीजिए ताकि वोट न्यूट्रलाइजेशन हो। ये एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड अर्थमेटिक है, कितनी सीट पे किसको जीतना है, कहाँ कैसे जीतना है, ये एक बहुत डिटेल्ड अर्थमेटिक है, मैं उस डिटेल में नहीं जा रहा।
मैं इस अरिथमेटिक को आपसे थोड़ा सिंप्लीफाइड तरीके से समझना चाहता हूं सर,
लेकिन अगर आप एनालिसिस करेंगे,
और मैं सिंप्लीफाइड तरीके से अगर पूछूं तो क्या मैं सही समझ रहा हूं कि आप ये कह रहे हैं बीजेपी असदुद्दीन ओवैसी को <laughs> वार्ड्स में जैसे इस्तेमाल करते हैं छोटे भाइयों को वैसे इस्तेमाल करती है कि जाओ हमारे लिए वोट न्यूट्रलाइज करो, ऐसी ऐसी बातें करके।
देखिए मैं मैं बहुत देखिए मैं मैं तो टर्म्स को बहुत ही स्पेसिफिक रखता हूं, इसलिए मैंने कहा वोट न्यूट्रलाइजेशन की पॉलिटिक्स है।
ये गलत बात है, बेबुनियाद इल्जाम नहीं लगाना चाहिए तस्लीम रहमानी जी। जब आपके पास कोई एविडेंस नहीं हो तो मुझे ऑब्जेक्शन है, मुझे ऑब्जेक्शन है इस तरह की गलत बेबुनियाद बातों का।
वोट मैं मैं इल्जाम नहीं लगा रहा। देखिए मैं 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 कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, मैंने कोई इल्जाम नहीं लगाया, मैंने कोई इल्जाम नहीं लगाया।
रोहित जी, आपने इल्जाम लगाया, अरे हमारा कैंडिडेट वहां से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं तो क्या कैंपेनिंग के लिए नहीं जाएंगे?
और आ, आप मैं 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 रो, रोहित सरदाना जी, रोहित सरदाना जी, मैं मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज के ऑफिस में जाइए, दिल्ली में जाइए, महाराष्ट्र में जाइए, बिहार में जाइए, बंगाल में जाइए और वहां पर एक कैंडिडेट को लड़ाने की उनसे बात कीजिए।
क्या आप हमको लड़ने का अधिकार नहीं है संविधान में?
वो आपको किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी का टिकट और पैसे और वार्ड बता देंगे। ये रूटीन है पॉलिटिकल पार्टीज का और शर्मनाक बात है ये जो इस मुल्क में हो रही है।
सर, सर, तस्लीम रहमानी साहब, तस्लीम रहमानी साहब, तस्लीम रहमानी साहब, आप एक्सपोज कर रहे हैं, लेकिन आप ये कहने में डर रहे हैं कि बीजेपी असदुद्दीन ओवैसी का ऐसा इस्तेमाल कर रही है।
पहली मर्तबा किसी टेलीविजन चैनल पे मैं इस बात को एक्सपोज कर रहा हूं। ये मैं असदुद्दीन ओवैसी के ऊपर अकेले इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं तमाम नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज की बात कर रहा हूं।
आप नाम नहीं ले पा रहे हैं ना, आप एक्सपोज भी करना चाहते हैं और फिर नाम भी नहीं लेना चाहते।
देखिए देखिए उत्तर प्रदेश में उत्तर उत्तर प्रदेश में नहीं, नाम लेना मुनासिब नहीं है, नाम नहीं लिया जाता इस किस्म की चीजों में।
वही तो
आप जानते हैं, मैंने कहा आप जाइए स्टिंग ऑपरेशन करके देख लीजिए नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज के ऑफिस में, आपको मालूम हो जाएगा।
हमारे ऑफिस में तो नहीं होता ऐसा।
उत्तर प्रदेश का आप election उठा के देख लीजिए, 25 सीट पर
नहीं, भारतीय जनता पार्टी कौन
ये
भारतीय जनता
नेशनल?
बोलें फिर आप बोलिए, आप ही के पास आ रहा हूं।
पार्टी इसलिए जीती कि वहां एमआईएम का कैंडिडेट मौजूद था।
हम्म,
पच्चीस पॉलिटी पच्चीस सीट उत्तर प्रदेश में जीती, जहां पर एमआईएम का कैंडिडेट था वहां भारतीय जनता पार्टी जीती, सपा, कांग्रेस और बसपा के कैंडिडेट वहां हारे।
ठीक है,
महाराष्ट्र में दो सीट टेसिट अंडरस्टैंडिंग के साथ जीती गई है।
तो आप,
आप स्टैटिस्टिक्स उठा के दोनों सीट के देख लीजिए और पढ़ लीजिए।
आप खुल के भी बोल रहे हैं, लेकिन साथ में दबी जुबान में कह रहे हैं कि ओवैसी
आखिरी बात मैं कहता हूं इस प्रोग्राम में, मैं खुद एसडीपीआई से वाबस्ता हूं।
गलत बात है, टोटल गलत बात है,
बीजेपी की बी टीम है।
मैं मैं सुनिए सुनिए रोहित जी,
गलत बात है।
मैं मैं आपको कह रहा हूं कि आप आप महाराष्ट्र की 25 सीटें जो एमआईएम ने लड़ी थी उनका एनालिसिस देख लीजिए, स्टैटिस्टिक्स उठा के।
मुझे तो लग रहा है तस्लीम रहमानी साहब ने बीजेपी ज्वाइन कर लिया है, उनका स्पोक्समैन पर्सन के बात कर रहे हो, बेबुनियाद इल्जाम लगा रहे हैं।
ठीक ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है।
नहीं नहीं, मैं मैं मैंने कोई इल्जाम किसी के ऊपर नहीं
Point taken sir.
क्योंकि पब्लिक कांग्रेस से मुक्त चाहती थी, पब्लिक ने सोचा सत्तर
लगाया, मैं मैं एक टेक्नोलॉजी टेक्निकल बात कर
Sir point
साल
रहा हूं।
taken.
में हमको कुछ नहीं दिया, कांग्रेस ने मुसलमानों का एम्पावरमेंट नहीं किया, सोशली एजुकेशनली उनको बैकवर्ड ही रखा, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं किया, पब्लिक ने उनको उठा के लात मार दिया।
आप कह रहे हैं कि एमआईएम ने जहां जहां कैंडिडेट उतारे यूपी में, महाराष्ट्र में बीजेपी को फायदा हुआ। ओके, वारिस पठान सुनिए, वारिस पठान, वारिस पठान, वारिस पठान, वारिस पठान, वारिस पठान, वारिस पठान, मेरी बात सुन लीजिए एक बार ध्यान से।
हमको चुना क्योंकि हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, विकास की बात करते हैं, आगे देश को ले जाने की बात करते हैं।
आप वकील हैं सर, वकालत करते हैं, बारी बारी से बोलते होंगे वहां पे भी जब वकील बोलते होंगे सारे, ताकि जज को समझ में आए।